अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर। इस वीडियो में हम लोग एक नहीं दो दो चैप्टर को कंप्लीट करेंगे विथ क्वेश्चन आंसर, इसलिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा धमाकेदार होने वाला है। बिना स्किप किए ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। वो दोनों कौन कौन सा चैप्टर है? चैप्टर नंबर 20 जिसका नाम है Bijlikakhamba और एक है चैप्टर नंबर 21 जिसका नाम है nazm Bahut Asan Thi Pehle। ठीक है, ये दोनों चैप्टर जो है इस वीडियो में हम लोग खुलासा के साथ, क्वेश्चन के साथ अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे। ठीक है, ये दोनों चैप्टर एक nazm है। ठीक है, ये दोनों क्या है? nazm है, पोएम, कविता है। और इन दोनों चैप्टर के जो लेखक हैं यानी कि मुसन्निफ़ है वो कौन है? Nida fazli। और इसीलिए मैं इन दोनों चैप्टर को एक ही वीडियो में कंप्लीट करा रही हूँ। क्यों? क्योंकि ये दोनों चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है वो एक ही हैं। मतलब बिजली के खंभे को भी Nida fazli ने ही लिखा है और nazm Bahut Asan Thi Pehle इस nazm को भी Nida fazli ने ही लिखा है। ठीक है, तो इस दोनों चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। सबसे पहले मुसन्निफ़ की तरफ चलते हैं और इनके बारे में कुछ डिटेल्स जान लेते हैं, फिर हम लोग चैप्टर की तरफ चलेंगे, फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर की तरफ चलेंगे। ठीक है, Nida fazli दुनिया के मशहूर शायरों में से एक, आप लोग सभी लोग जानते होंगे। Nida fazli का इंतकाल 8 फरवरी 2016 को हुआ था। ठीक है, ये मशहूर शायर थे, शेर व शायरी किया करते थे। ठीक है, Nida fazli की पैदाइश जो है वो 12 अक्टूबर 1938 ईस्वी को हुआ था ग्वालियर में। ठीक है, उनका जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर में 1938 ईस्वी को। उनके वालिद, वालिदा और बहनें कराची पाकिस्तान में जा बसे। पाकिस्तान में कोई जगह है कराची, वहाँ पर इनके माता पिता और इनकी बहनें जो है जाकर वहाँ पर बस गए। लेकिन हमारे जो Nida fazli है वो तालिब इल्मी के दौर से गुजर रहे थे, अभी वो एजुकेशन ले ही रहे थे, इसीलिए वो क्या है, हिंदुस्तान में रुक गए, वो पाकिस्तान नहीं गए। ठीक है, उर्दू और हिंदी में इन्होंने क्या किया, एमए तक तालीम हासिल की। उर्दू और हिंदी में एमए भी किया है इन्होंने। Nida fazli ने गज़लें और नज़में भी लिखी। nazm का मतलब तो आप लोग जानते हैं, पोएम कविता को ही nazm कहते हैं। गज़ल किसे कहते हैं? गज़ल उसे कहते हैं जिसमें औरत से बात की जाती है इश्क व मोहब्बत के लिए। और इतना ही नहीं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम लोग गज़ल के बारे में समझेंगे, आएगा चैप्टर गज़ल का, वो हम लोग समझेंगे। फ़िलहाल यहाँ पर समझिए कि Nida fazli ने गज़ल भी लिखा है और नज़में भी कही है। ठीक है, और वो दोहे भी लिखे हैं, दोहा, ठीक है, उसको भी लिखे हैं Nida fazli ने। उनका शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब है मोर नाच, आँख और ख्वाब के दरमियाँ, खोया हुआ सा कुछ, शहर मेरे साथ चल, ज़िंदगी की तड़प, लफ्ज़ों का पल। ये क्या है? Nida fazli का शेर व शायरी का किताब है। ठीक है, और इसके अलावा बहुत सारी किताबें लिखे जैसे कि मुलाकातें, दीवारों के बाहर, दीवारों के बीच, चेहरे, दुनिया मेरे आगे वगैरह वगैरह, बहुत सारे किताबें लिखे। ठीक है।
इनको कौन कौन सा अवार्ड मिला? साहित्य अकेदमी अवार्ड, गालिब अवार्ड, खुसरू अवार्ड से ये क्या हो गए, नवाजे गए। इनको nida fazli को ये सारी अवार्ड मिला, ठीक है। इनका इंतकाल तो मैं आप लोगों को बता दी, 8 फरवरी 2016 को इनका इंतकाल हुआ था, इस दुनिया से वो चले गए थे। तो ये हो गया nida fazli के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को जानना ज़रूरी है। ये एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछ देता है, क्योंकि देखिए इनका जन्म हुआ था 1938 ईस्वी को और ये इनका इंतकाल हुआ 2016 ईस्वी में, कुछ साल पहले, और इसीलिए मतलब मशहूर भी है, मतलब कुछ साल पहले इनका इंतकाल हुआ तो सभी लोग जानते ही होंगे इनको। और वैसे भी इनका आप लोग इमेज भी देख सकते हैं, गूगल क्रोम पर जाएंगे, सर्च करेंगे इमेज ऑफ nida fazli, इनका फ़ोटो आ जाएगा, आप लोग देख लीजिएगा nida fazli को, ठीक है। अब चलिए समझते हैं सबसे पहले चैप्टर नंबर 20 को, Bijlikakhamba। इस nazm को देखते हैं कि कैसे nida fazli ने इस nazm को लिखा है, ठीक है। चैप्टर का नाम ही है Bijlikakhamba। आप लोगों का दरख्शा का बुक मैं ले ली और Bijlikakhamba निकालती हूँ, और चैप्टर का नाम सुनकर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये जो चैप्टर है वो, ये जो nazm है ये बिजली के खंभे के ऊपर लिखा गया है। nida fazli ने बिजली के खंभे पर लिखा है ये nazm, ठीक है। चलिए समझते हैं किस तरह लिखे हैं nida fazli इस nazm को। सबसे पहले देखिए वो क्या लिखे हैं। कई साल गुजरे इसी रह गुजर पर, किसी पेड़ की ठंडी छाँव तले में अंधेरों में गुमसुम सा बैठा हुआ था। देखिए इस लाइन में nida fazli क्या कहना चाह रहे हैं कि कई साल गुजर गए, बहुत साल गुजर गए, इसी रह गुजर पर, इसी रास्ते पर मैं किसी पेड़ के ठंडी छाँव के नीचे उसके तल में क्या करता था, बैठा रहता था, गुमसुम सा, चुपचाप सा, ठीक है, एकदम खामोश, ठीक है। कई अजनबी राहगीरों ने मुझको मेरा नाम ले लेके आवाज़ दी थी, फ़िज़ाओं में हलचल सी होने लगी थी। इस लाइन में nida fazli जो है वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कई अजनबी, अजनबी लोग जो रास्ते में आया जाया करते थे वो मेरा नाम ले लेकर आवाज़ें दिया करते थे, एक तरह से दोस्त की तरह मुझसे रहा करते थे, मतलब लोगों में अपनापन था पहले, एक उस माहौल में अजब सी हलचल थी, लोग मतलब एक अजनबी होकर भी मेरा नाम पुकारते थे और मुझसे बातें किया करते थे। मगर दोस्त यह बात उन दिनों की है, यहाँ कोई Bijlikakhamba नहीं था, मगर चांद का नूर मैला नहीं था। ये बात बताने की कोशिश की है nida fazli की दोस्त ये जो बात है ये बहुत साल पहले की है, जब वहाँ पर कोई Bijlikakhamba नहीं था, लेकिन चांद का नूर मैला नहीं था, मतलब जो चांद से रोशनी आ रही थी उसी से चारों तरफ उजाला था, और उसी चांद की रोशनी में मैं उसी पेड़ के छाँव के नीचे बैठा करता था और आसमान में तारों को देखा करता था, और एक अलग सी सुकून थी, लोगों के बीच अपनापन था, अजनबी भी, जो अजनबी लोग भी थे वो मेरे से अपनापन जताते थे। लेकिन अभी वो रोड समझ में ही नहीं आता, वो रोड पहचान में ही नहीं आता। मैं अभी भी वहाँ जाता हूँ और उस पेड़ के नीचे बैठता हूँ, लेकिन अभी वहाँ पर कोई अपनापन नहीं दिखाई देता। अब उस सड़क के किनारे एक Bijli ka khamba दिखाई देता है और उस बिजली के खंभे के वजह से चारों तरफ उजाला रहता है, हर घर में उजाला रहता है। और उस बिजली के खंभे के वजह से वहाँ पर एक बल्ब जलता है और उस बल्ब के प्रकाश का जो उस बल्ब का जो प्रकाश है वो चांद के चांद के नूर को यानी कि चांद के रोशनी को क्या कर दिया है, फीका कर दिया है। बल्ब के प्रकाश के वजह से, बल्ब की रोशनी के वजह से चांद का रोशनी क्या हो गया है, फीका पड़ गया है। अब लोग बाहर जाना जाने के बजाय घर में ही रहना पसंद कर रहे हैं। घर में लाइटिंग साइटिंग बल्ब जल रहा है, टीवी देखो, गेम्स, मोबाइल जितना चलाना है चलाओ। अब लोगों के बीच कोई अपनापन नहीं है, सब लोग अपना अपना देख रहे हैं, किसी से कोई मतलब नहीं है। अब मैं उसी रास्ते पर जाकर उसी पेड़ के किनारे बैठता हूँ, लेकिन कोई अपनापन लोगों में नहीं दिखाई देता। ठीक है, ये हो गया आप लोगों का nazm यहीं पर कंप्लीट। ये था आप लोगों का Bijli ka khamba का खुलासा और उसका मतलब आप लोग समझ गए। Nida fazli बिजली के खंबे के बारे में बताए हैं कि अभी Bijli ka khamba तो लग गया है, लोगों को सुकून तो मिल रहा है, लाइटिंग साइटिंग घर में तो रह रही है, लेकिन वो अपनापन नहीं है लोगों के बीच। ठीक है, अब चलिए ज़रा हम 21 चैप्टर को देखते हैं। nazm bahut asan thi pehle, और इसका भी खुलासा कर लेते हैं और इसको भी बहुत अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। देखिए, nazm bahut asan thi pehle, इसका टाइटल देखकर ही समझ में आ गया होगा कि जो nazm है, पहले पोएम यानी कि कविता को लिखा जाता था, वो बहुत पहले बहुत आसान था लिखना। चलिए देखते हैं कैसे Nida fazli लिखे हैं। सबसे पहले लिखने लिखे हैं, nazm bahut asan thi pehle, घर के आगे पीपल के शाखों से उछल के आते जाते बच्चों की बस्तों से निकल के रंग बिरंगी चिड़ियों की चहकारियों में ढल के जब मेरे घर में आती थी, मेरे कलम से जल्दी जल्दी खुद को पूरा लिख जाती थी। इसका मतलब ये हुआ, Nida fazli देखिए कितने अच्छे तरीके से इसमें खूबसूरती से अल्फाजों को सजाए हैं। ठीक है, इसका मतलब समझिए, nazm bahut asan thi pehle, मतलब कविता लिखना पहले बहुत आसान था। घर के आगे जो मेरे पीपल का पेड़ था उसकी शाखों से nazm यानी कि कविता उछल कर बच्चों के आते जाते बस्तों से निकल कर, बस्तों मतलब समझते हैं स्कूल बैग, तो बच्चों के स्कूल बैग से निकल कर रंग बिरंगी चिड़ियों की चहकारियों में ढल के, मतलब उनके चहकारों में ढलकर जब मेरे घर में आती थी वो कविता, वो nazm, तो मेरे कलम से जल्दी जल्दी अपने आप को पूरा लिख जाती थी। ठीक है, देखिए कितना अच्छा तरीका से लिखे हैं Nida fazli. आगे देखिए क्या लिखे हैं, अब सब मंजर बदल चुके हैं, छोटे छोटे चौराहों से चौड़े रास्ते निकल चुके हैं, बड़े बड़े बाज़ार पुराने गली मोहल्ले निकल चुके हैं, nazm से मुझ तक अब मीलों लंबी दूरी है। देखिए इस लाइन में क्या बोल रहे हैं Nida fazli कि अब सारा मंदर मंजर बदल चुका है। जो मेरे घर के आगे पीपल का पेड़ था और जो nazm चलकर चिड़ियों की चहकारों से ढलकर मेरे कलम से आकर खुद को लिख जा लिख जाया करती थी, वो सारा मंजर बदल चुका है। अब जो छोटे छोटे चौराहे हैं वो चौड़े रास्ते में बदल चुके हैं, यानी कि उसका चौड़ा रास्ता बन चुका है, रोड बन चुका है। बड़े बड़े जो बाज़ार है वो पुराने गली मोहल्ले को निगल चुके हैं, मतलब गली मोहल्ले को हटाकर उसको क्या कर दिया गया है, बड़े बड़े बाज़ार में बदल दिया गया है। अब nazm से यानी कि कविता से मेरे और मुझसे बहुत ज़्यादा दूरी, मीलों की लंबी दूरी हो गई है। मील मतलब समझते हैं, एक मील डेढ़ किलोमीटर के बराबर होता है, ये याद रखिएगा। एक मील कितना किलोमीटर के बराबर होता है, डेढ़ किलोमीटर के बराबर होता है। मतलब मेरे से और कविता के बीच जो दूरी है वो मीलों दूरी हो चुकी है। मीलों दूरी में आप लोगों को बताई डेढ़ किलोमीटर लगभग, ठीक है। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, इन मीलों लंबी दूरी में कहीं अचानक बम फटते हैं, कोख में माओ के सोते बच्चे कटते हैं, मज़हब और सियासत मिलकर नए नए नारे रटते हैं, बहुत से शहरों बहुत से मुल्कों से अब होकर nazm मेरे घर जब आती है, इतनी ज़्यादा थक जाती है, मेरे लिखने की टेबल पर खाली कागज़ को खाली ही छोड़ के रुखसत हो जाती है और किसी फुटपाथ पे जाकर शहर के सबसे बूढ़े शहरी की पलकों पर आंसू बनकर सो जाती है। इसमें Nida fazli ये बताना चाह रहे हैं कि अब मेरे nazm से यानी कि कविता से और मुझसे जो मीलों दूरी बन चुकी है, उस मीलों दूरी में क्या हो रहा है, कहीं अचानक अचानक बम फट रहा है, कोख में माओ के सोते बच्चे कट रहे हैं, मज़हब और सियासत मिलकर अलग अलग नारे रट रहे हैं, मज़हब के लिए अलग ही लड़ा जा रहा है, पॉलिटिक्स के लिए अलग ही मतलब नारा रटा जा रहा है, ठीक है। अब बहुत से शहरों से बहुत से मुल्कों से होकर जब nazm मेरे घर आती है, मतलब बहुत से शहरों से बहुत से मुल्कों से होकर जब nazm मेरे घर आती है तो वो इतना ज़्यादा थक जाती है कि खाली कागज़ को खाली ही छोड़कर वो रुखसत हो जाती है, यानी कि चली जाती है और किसी फुटपाथ पर जाकर शहर के सबसे बूढ़े शहरी यानी कि उस शहर में रहने वाला सबसे बूढ़ा इंसान के पलकों पर आंसू बनकर सो जाती है। यानी कि वो बूढ़ा इंसान भी तो देखा है पहले का ज़माना, घर के आगे पीपल का पेड़ वो भी देखा है, बच्चों की चहचहाट, बच्चों के स्कूल बैग, ठीक है, वो भी देखा है। तो वो भी देख रहा है कि ज़माना कितना बदल चुका है कि लोग अब एक दूसरे से कोई रिश्ता नहीं रख रहे हैं और वो सोच कर रो रहा है। और जब वो बूढ़ा इंसान रो रहा है तो उसी पलकों का, उसी पलकों पर वो जो कविता है वो आंसू बनकर क्या हो जा रही है, सो जा रही है। और इसी के साथ आप लोगों का ये जो nazm है ये कंप्लीट होता है। अब ज़रा हम लोग क्वेश्चन आंसर को समझते हैं। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब चलिए ज़रा इन दोनों चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को समझ लेते हैं। इन दोनों चैप्टर का क्वेश्चन आंसर मिलाकर एक ही साथ पूछा है, तो मैं भी आप लोगों को एक ही साथ जवाब दे दे रही हूँ इसका, ठीक है, आप लोग खुद से लिखेंगे। स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, Nida fazli कहाँ पैदा हुए? तो Nida fazli ग्वालियर में पैदा हुए। मैं ऑलरेडी सब कुछ बता दी हूँ, अगर मैं नहीं भी बताऊँगी ना क्वेश्चन का आंसर तो आप लोग खुद से भी लिख दी हूँ, क्योंकि जो जो मेन मेन पॉइंट है मैं आप लोग को हर एक एक चीज़ बता चुकी हूँ, ठीक है। दूसरा सवाल है, Nida fazli को कौन कौन से अवार्ड्स मिले? तो Nida fazli को कौन कौन से अवार्ड मिले? साहित्य अकेडमी अवार्ड, गालिब अवार्ड और खुसरू अवार्ड।
तीसरा सवाल है, Nida fazli ने मशरिक़ व मगरिब के किन किन मुल्कों में हिंदुस्तानी अदबियों की नुमाइंदगी की है। क्वेश्चन के कहने का मतलब ये है कि Nida fazli जो है अपने आप को कहाँ कहाँ रिप्रेजेंट किया है अपने शेर व शायरी से हिंदुस्तानी अदबियों से, ठीक है। तो अपने आप को वो रिप्रेजेंट किए हैं यूएसए में, यूएस में, जर्मनी में, इंग्लैंड में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में। ये हो गया आप लोगों का आंसर। ये सभी देश का क्या नाम लिख दीजिएगा। ये तीसरा का आंसर हो गया। चार नंबर सवाल है, Nida fazli के तीन शेरी मजमुओं के नाम लिखिए, यानी कि Nida fazli fazli के तीन शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब का नाम बताना है। तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ शेरी मजमुआ। सबसे पहला ये लिख दीजिएगा, दूसरा ये, तीसरा ये, कोई भी इसमें से तीन ठो कोई भी उठाकर आप लोग लिख सकते हैं अपने मन से, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, Nida fazli ने समाज के किस तबके के मसाइल को अपनी नज़मों में उभारा है। तो इसका आंसर पता है क्या होगा? Nida fazli ने समाज के पसमानदा और सबसे कमज़ोर तबके को अपने नज़मों में उभारा है, ठीक है, सबसे कमज़ोर, समाज के सबसे कमज़ोर, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर सवालात की, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Nida fazli के शायरी के बारे में पाँच जुमले लिखिए, ठीक है। Nida fazli के शायरी के बारे में, शेर व शायरी के बारे में आप लोगों को पांच सेंटेंस में लिख देना है, वो आप लोग खुद से भी लिख सकते हैं। दूसरा सवाल है, nazm Bijli ka KhambaNazm का खुलासा अपनी ज़ुबान में लिखिए। जो Bijlikakhambaforclass10urdu का खुलासा आप लोगों को करना है, उसका मतलब समझाना है, तो आप लोग, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, Bijlikakhambaforclass10urdu का खुलासा कर चुकी हूँ, उसका मतलब बता चुकी हूँ, ठीक है। तीसरा सवाल है, कोई Bijlikakhambaforclass10urdu नहीं था मगर चांद का नूर मैला नहीं था, इन मिसरों की तशरीह कीजिए। कोई Bijlikakhambaforclass10urdu नहीं था मगर चांद का नूर मैला नहीं था, इसका आप लोगों को तशरीह करना है, खुलासा करना है, मतलब बताना है कि क्या मतलब हुआ, ठीक है। तो ये मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, आप लोग खुद से लिखेंगे। कोई Bijlikakhambaforclass10urdu नहीं था उस वक्त, चांद का नूर मैला नहीं था। कोई Bijlikakhambaforclass10urdu नहीं होने पर भी चांद का रोशनी ही चारों तरफ उजाला किए रह रही थी। अब आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Nida fazli किन किन हैसियतों से फिल्मी सनाअत से वाबस्ता रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि Nida fazli किन किन हैसियतों से फिल्म इंडस्ट्री में उनका संबंध रहा है। तो एक नगमा निगारी और दूसरा मकालमा निगारी। नगमा लिखा करते थे और दूसरा मकालमा निगारी, कन्वर्सेशन की वजह से वो फिल्म इंडस्ट्री से संबंध रहे थे, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। दूसरा सवाल है, Nida fazli ने शायरी के किस किस सिन्फ में तबा आजमाई है, मतलब Nida fazli और क्या क्या लिखे हैं उनके बारे में आप लोगों को बताना है। तो Nida fazli तो सबसे पहले शेर व शायरी किया ही करते थे, उन्होंने nazm भी लिखा, nazm के अलावा नगमा निगारी, मुकालमा निगारी किया, यहाँ तक कि उन्होंने दोहे भी लिखे हैं, ठीक है, दोहे भी लिखे हैं, गज़लें भी लिखी हैं, नज़में भी लिखी हैं, ठीक है, यहाँ तक कि वो खाका भी लिखे हैं, ठीक है, तनकीद निगारी भी किए हैं, तनकीद आप लोगों को बता चुकी हूँ, ठीक है, वो तनकीद निगारी भी किए हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को खुद से लिखना है। तीसरा सवाल है, Nida fazli की शोहरत व मकबूलियत की असल वजह पर रोशनी डालिए। बताना है आप लोगों को Nida fazli क्यों इतना आ, मतलब वो मकबूल हो गए, कितना ज़्यादा, क्यों इतना ज़्यादा फेमस हो गए, उनकी शोहरत और मकबूलियत का असल वजह क्या कारण है, क्यों इतना फेमस हो गए, इतना मकबूल हो गए, ठीक है।
ये आप लोगों को बताना है, उन पर रोशनी डालना है। चार नंबर सवाल है और लास्ट सवाल, ज़ेर निसाब nazm nazm बहुत आसान थी पहले का मरकज़ी ख्याल तहरीर कीजिए। ठीक है, ये आप लोगों का जो nazm है, nazm बहुत आसान थी पहले, इसका आप लोगों को क्या ख्याल आता है पढ़कर आप लोगों को ये बताना है, मतलब इसका खुलासा करना है। तो ये आप लोग खुद से करेंगे। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 20 और 21 एक ही वीडियो में दो चैप्टर कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 22 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।